नमस्ते सदा वसले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत अपनी K5 submarine launch ballistic missile और MIRV technology के साथ अपना परमाणु डिटरेंस क्षमता को मजबूत कर रहा है, जिसके लिए भारत कई रणनीतिक कदम उठा रहा है। आपको मैं बता दूं कि डीआरडीओ वर्तमान में शक्तिशाली K5 पनडुब्बी लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल को तैयार कर रहा है। इस मिसाइल की प्रभावशाली रेंज 5000 किलोमीटर तक होगी और यह भारत की बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बियों की पहुंच को और आगे तक बढ़ा देगी। इस मिसाइल से भारतीय पनडुब्बियों को अधिक दूरी से परमाणु हमला शुरू करने की अनुमति मिल जाएगी। K5 की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह होगी कि इस पर भी दोस्तों multiple independent re entry vehicle यानी कि MIRV technology का समावेश किया जाएगा। ये क्षमता एक ही मिसाइल को अलग-अलग लक्ष्यों पर कई परमाणु हथियार पहुंचाने में सक्षम बनाती है, जो कि आपने अभी हाल ही के अग्नि 5 के परीक्षण के दौरान भी देखा था। यही नहीं, भारत की नई S4 class की परमाणु पनडुब्बियों के साथ इन्हें इंटीग्रेट करने के लिए डिजाइन किया जा रहा है। K5 देश की न्यूक्लियर ट्रायड को मजबूत करता है और ये तिकड़ी आप सब जानते हैं कि जमीन, हवा और समुद्र से परमाणु हथियार लॉन्च करने की क्षमता होती है। और भारत दोस्तों नो फर्स्ट यूज के परमाणु सिद्धांत के तहत अपनी रक्षात्मक आवश्यकताओं को मजबूत कर रहा है। MIRV के साथ भारत शुरुआती हमले को झेलने के बाद पर्याप्त स्तर की क्षति पहुंचाने की अपनी क्षमता को मजबूत करता है। ये भारत की सेकंड स्ट्राइक क्षमता प्रतिरोध को मजबूत करती है। दोस्तों K4 submarine launch ballistic missile भी दक्षिणी चीन तक पहुंचने में सक्षम है और साथ ही अब K5 एक रणनीतिक आवश्यकता को पूरा करेगा। इसकी विस्तारित रेंज भारतीय SSBN को चीनी निगरानी और रक्षा प्रणालियों से दूर काम करते हुए चीन की मुख्य भूमि के भीतर महत्वपूर्ण संपत्तियों को लक्षित करने की अनुमति देता है। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है, यानी कि निष्कर्ष ये निकलता है कि भारत का K5 submarine launch ballistic missile और MIRV technology का विकास एक जटिल सुरक्षा वातावरण में अपने परमाणु यानी कि न्यूक्लियर डेटरेंट को मजबूत करने के लिए एक सोचा समझा कदम है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। कल भारतीय सेना ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया। आपको बता दूं कि इस टेस्ट के दौरान मिसाइल विशेषज्ञों ने सुपरसोनिक मिसाइल की सटीकता और उन्नत तकनीकी क्षमता का पूरा निरीक्षण भी किया और ये सफल प्रक्षेपण भारत की संप्रभुता की रक्षा करने और इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर स्थिरता को मजबूत करने की अटूट प्रतिबद्धता को और मजबूत करता है। और मैं आपको बता दूं कि यह परीक्षण बढ़ते हुए क्षेत्रीय तनाव के दौर में हुआ है। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने भविष्य के बड़े युद्धपोतों के निर्माण के लिए 300 टन गोलियत क्रेन और अन्य संबंधित सेवाओं को स्थापित करने के लिए L&T जियो स्ट्रक्चर के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किया है। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने अपने चल रहे फ्लीट सपोर्ट जहाजों और लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक जैसी भविष्य परियोजनाओं के लिए अपनी क्षमता को बढ़ाने की दिशा में यह कदम उठाया। और इस कॉन्ट्रैक्ट में दोस्तों स्वदेशी तौर पर संबंधित मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग सर्विसेज के साथ अत्याधुनिक 300 टन गोलियत क्रेन स्थापित की जाएगी और एक स्लिपवे को अपग्रेड भी किया जाएगा। बता दें कि हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड समुद्री उद्योग में नए मानक स्थापित करने के लिए तैयार है।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों कुछ रिपोर्टें सामने आई हैं, हालांकि ये बात क्लियर नहीं है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि भारत ने 25 किलोवाट डायरेक्टेड एनर्जी वेपन को शामिल कर लिया है। लेकिन अब दोस्तों भारत इससे भी आगे चला गया है और कहा जा रहा है कि डीआरडीओ ने 100 किलोवाट दुर्गा 2 को भी शामिल कर लिया है। और अगर ये सारी बातें बिल्कुल सच होती हैं तो ये निश्चित तौर पर एक गेम चेंजर कदम होगा। और डीआरडीओ लगातार दोस्तों डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स पर काम कर रहा है और मैं आपको हमेशा से अपडेट देता हूं, लेकिन ऑफिशियली क्या चीज इंडक्ट हुई है इसके बारे में केवल आसार ही लगाए जाते हैं। और 25 किलोवाट वाला जो डायरेक्टेड एनर्जी वेपन है इसके बारे में तो खुद ऑफिशियली खबर सामने आई थी, लेकिन 100 किलोवाट दुर्गा 2 को लेकर ऑफिशियली अनाउंसमेंट करना बाकी है, लेकिन अटकलें तेज हो गई हैं कि इसे इंडक्ट किया जा चुका होगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों आप सब जानते हैं कि भारत ने गलती से ब्रह्मोस मिसाइल पाकिस्तान के ऊपर फायर कर दी थी और पाकिस्तान तब से बौखलाया हुआ था। लेकिन दोस्तों अब इस बारे में खुद भारतीय वायुसेना की तरफ से एक बड़ा जवाब आया है, जिसमें कहा गया है कि ब्रह्मोस मिसाइल के युद्ध के लिए इस्तेमाल होने वाले जो कनेक्टर जंक्शन बॉक्स से जुड़े रह गए और गलती से ये मिसाइल दागी गई। ये बात 2022 की है। जब इसका इन्वेस्टिगेशन किया गया तब पता चला कि सड़क पर चलने वाले ट्रकों के दल का कमांडर इस बात को सुनिश्चित करने में असफल रहा कि सभी मिसाइलों के युद्ध वाले कनेक्टरों को हटा दिया जाए। ये कनेक्टर ट्रक को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने से पहले हटाए जाते हैं। वायुसेना ने अपना जवाब कोर्ट में दाखिल किया और कहा कि मिसाइल गलती से दागने के मामले में कोर्ट मार्शल की कार्रवाई या सर्विस से निकाले जाने का नोटिस देने से इनकार क्यों किया गया। बता दें कि इसमें 3 अधिकारियों को गलती के लिए जिम्मेदार ठहराया गया। साथ ही दोस्तों करीबन 25 करोड़ रुपए का नुकसान भारतीय वायुसेना को हुआ है। ये सारी बातें कोर्ट में इंडियन एयरफोर्स की तरफ से कही गई है। लेकिन आपको बता दें कि ये शायद संभावित पुराना स्टॉक था, क्योंकि अब एक ब्रह्मोस की कीमत कम से कम 30 से 40 करोड़ के बीच आती है। लेकिन दोस्तों यहां पर अब सवाल ये खड़ा होता है कि इस मिसाइल के दागने के बाद कई सारे सवालों के जवाब मिले। सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान का एयर डिफेंस क्षमता हमें पता चली, जो कि उन्हें चाइना की तरफ से मिली थी। इसके अलावा एक चीज और सीखने को मिलती है कि अगर कोई भी जंग लंबा चलता है, जैसे रशिया यूक्रेन का आप देख सकते हैं, इन्हें देखने के बाद भारत को प्रलय और निर्भय सबसोनिक क्रूज मिसाइलों जैसी हजारों कम लागत वाली बैलिस्टिक मिसाइलों की जरूरत होगी। यानी कि महंगी ब्रह्मोस मिसाइल के बजाय इन मिसाइलों का इस्तेमाल करना लॉन्ग टर्म युद्ध के लिए काफी फायदेमंद हो सकता है। एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट ने एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया है इंडियन कंपनीज के लिए, ताकि साथ में मिलकर एक नए एक्सपेरिमेंटल अनमैन्ड एरियल व्हीकल को तैयार किया जाए। आपको बता दें कि ये प्रोजेक्ट उन सक्षम भारतीय कंपनियों के लिए है जो अपने आप को प्रूव कर चुकी हैं इस क्षेत्र में, यानी कि जिनकी प्रूवन एक्सपर्टीज है और जिनके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है अलग-अलग इंजीनियरिंग फील्ड्स में, जो कि इस क्रूशियल यूएवी डेवलपमेंट में साथ देंगी। खास करके इसमें optics, servo mechanism, imaging technology आदि इसमें शामिल है। बता दें कि ये यूएवी डुअल बैंड सीकर से लैस होगा, जो कि टारगेट एक्विजिशन और इंगेजमेंट करने में सक्षम होगा। इसके अलावा इसका सीकर इस तरीके से डिजाइन किया जाएगा कि ये 15 किलोमीटर की रेंज में टारगेट एक्वायर कर सकता है।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। अमेरिकी एयरफोर्स का बी फिफ्टी टू स्ट्रैटेजिक बॉम्बर और सी एक सौ तीस जे एयरक्राफ्ट टाइगर ट्रायम्फ 2024 में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे हैं, जहां वो बे ऑफ बंगाल में भारतीय नौसेना के साथ अभ्यास करेंगे। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ने आखिरी वरुणास्त्र हैवी टॉर्पीडो को भारतीय नौसेना को डिलीवर किया है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, भारतीय वायुसेना हवा में ईंधन भरने की क्षमता यानी कि मिड एयर रिफ्यूलिंग क्षमताओं को बढ़ाने की दिशा में महत्वपूर्ण छलांग लगा रही है और पिछले महीने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी प्रदान की थी छह यानी कि सिक्स मिड एयर रिफ्यूलर्स के लिए। भारतीय वायुसेना के पास वर्तमान में छह Russian made I L seventy eight M D हवाई ईंधन भरने वाले बेड़े हैं। हालांकि इनकी क्षमता अब काफी सीमित हो गई है, जिसकी वजह से भारतीय वायुसेना को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना अपने फाइटर विमानों की ऑपरेशनल सीमा को प्रभावी ढंग से बढ़ाने के लिए कुल 18 एयर रिफ्यूलर की जरूरत को महसूस कर रही है और भारतीय वायुसेना के लिए कई कंपनियों ने अपने आकर्षक अनुबंध भी प्रस्तुत किए हैं, जिसमें कि एयरबस ने अपना A three three zero M R T T platform पेश किया है, जो कि अभी सबसे आगे बना हुआ है। इसके अलावा एच ए एल और आई ए आई पार्टनरशिप के द्वारा भी बोइंग 737 एयरक्राफ्ट को एरिया रिफ्यूलर्स में बदलने का ऑफर दिया गया है। इसके अलावा ब्राजीलियन कंपनी एम्ब्रेयर ने अपने C three nine zero millennium transport aircraft की भी पेशकश कर रखी है, जिसमें कि उन्होंने एक dedicated multi role tanker transport संस्करण को पेश किया है। फिलहाल तो भारतीय वायुसेना ये चाहती है कि फ्रांस से A three three zero M R T T को पट्टे पर लिया जाए, जो कि भारतीय वायुसेना की तत्काल आवश्यकता को पूरा कर सके। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों जापान अब जाग चुका है, यानी कि दोस्तों जापान का इतिहास आप सब जानते हैं कि चाइना जैसे देश को उसने धूल चटा रखी है, लेकिन जिस तरीके से चाइना ने जापान को परेशान किया है, अब जापान जाग गया है। और पिछले साल दोस्तों जापान ने अपनी Defence technology के ट्रांसफर पर लगा जो प्रतिबंध है उसे हटा दिया, जिसे लेकर चाइना टेंशन में आ गया। और इस तरीके के प्रतिबंध हटाने से जापान के एडवांस फाइटर जेट्स विमानों के निर्यात की अनुमति का रास्ता साफ हो जाएगा। जापान इन फाइटर जेट्स को इटली ब्रिटेन के साथ मिलकर तैयार कर रहा है। चाइना को दोस्तों ये सब देखते हुए जापान का इतिहास याद आने लगा है। चाइना के विदेश मंत्रालय की तरफ से कहा गया है कि जापान का यह फैसला गंभीर चिंता जाहिर करता है। साथ ही दोस्तों चाइना के विदेश मंत्रालय ने कहा कि जापान अब सैन्यवादी आक्रामकता को अपना रहा है, क्योंकि उसका इतिहास भी ऐसा रहा है, इसीलिए ये उसके पड़ोसियों के लिए और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए बारीकी से नजर रखने वाली बात हो गई है। जापान दोस्तों जिस फाइटर जेट को संयुक्त रूप से विकसित कर रहा है, 2035 तक किसी तीसरे देश में भी तैनात किए जा सकते हैं। जापान के रक्षा मंत्री की तरफ से कहा गया है कि उनके फाइटर जेट का जो प्रोग्राम है वर्तमान में डिजाइन फेज में है और अगले 5 वर्षों में वो इस फाइटर जेट का प्रदर्शन भी करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर चाइना को इस बात की भी टेंशन हो रही है कि कहीं जापान का ये जो घातक फाइटर जेट है वो दक्षिण पूर्व एशिया और दक्षिण एशिया में जो चाइना के दुश्मन हैं उनके पास ना पहुंच जाए। इससे चाइना चारों तरफ से घिर जाएगा। आपको बता दें कि जापान ने फिलीपींस, वियतनाम, इंडोनेशिया और मलेशिया के साथ अपने डिफेंस संबंधों को मजबूत किया है, जिसके लिए 10 साल का एक रोड मैप तैयार किया गया है। जापान ने 2023 में 40 लाख डॉलर मूल्य के जो तटीय निगरानी रडार है उसे फिलीपींस को देने के लिए समझौता किया था। इसके अलावा जापान हवाई रडार की आपूर्ति करके फिलीपींस को एयर डोमेन अवेयरनेस क्षमताओं को बढ़ाने में भी काफी हद तक मदद कर रहा है। यही नहीं, इसके अलावा दोस्तों दोनों ही देश एक ऐसे समझौते पर काम कर रहे हैं जिससे कि जिससे कि दोनों ही देशों के जो सशस्त्र बल हैं वो एक दूसरे के ठिकानों का इस्तेमाल कर सकते हैं। जापान और फिलीपींस की बढ़ती नजदीकियां चाइना को टेंशन देने वाली है और आप सब जानते हैं कि फिलीपींस के साथ चाइना लगातार पंगे ले रहा है। कभी उसके जहाजों को पानी की बौछार से पीछे कर दे रहा है तो कभी उसको उकसाने की कोशिश कर रहा है। V U Dyne V U Dynamics private limited ने IIT Kanpur के साथ मिलकर एक लॉइटरिंग म्यूनिशन को तैयार किया है जिसका नाम A P J K six C one hundred है। इसकी रेंज 100 किलोमीटर है। इसका एंड्योरेंस टाइम 50 मिनट का है। ये 6 किलोग्राम का वॉरहेड ले जा सकता है। इसका मैक्सिमम एल्टीट्यूड है 4 किलोमीटर का और इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है 20.5 किलोग्राम का। क्रूज स्पीड है 40 मीटर पर सेकंड, मैक्सिमम स्पीड है 50 मीटर पर सेकंड। इसका आरएफ कम्युनिकेशन और रेडियस 100 किलोमीटर का है। डाया है 180 एमएम का, स्पैन है 2 मीटर का और लेंथ है 1.8 मीटर की। तो फिलहाल इतने अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब, आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लेकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।